एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं अकलमंद को इशारा और अहमक को फटकारा। कुछ ऐसा ही होता हुआ दिख रहा है। अचानक से पाकिस्तान का रिएक्शन आया है, भारत ने जो उसके परमाणु सामग्री से लदे हुए जहाज को पकड़ा है। जानेंगे पाकिस्तान ने क्या कहा है और पाकिस्तान कौन सी कार्रवाई भारत के ऊपर करने वाला है। तो वहीं दूसरी तरफ चाइना को एक बड़ा झटका, चाइना के 950 बिलियन डॉलर के मार्केट पर भारत का कब्जा शुरू हो गया है और ये दुनिया की टॉप की रिपोर्ट में निकलकर आ रही है। जानेंगे किस तरीके से बड़ा झटका मिल रहा है चाइना को। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। कल और आज दुनिया भर की मीडिया में छाई हुई है ये खबर कि मुंबई के बंदरगाह पर भारतीय सुरक्षा एजेंसियों ने चीन से पाकिस्तान जा रहे एक जहाज को रोका है। इस जहाज में परमाणु और बैलिस्टिक मिसाइल कार्यक्रमों से जुड़े कंसाइनमेंट होने का दावा किया गया है। जहाज को रोके जाने से जुड़ी खबर सामने आने के बाद पाकिस्तान ने इस पर रिएक्शन दिया है। पाकिस्तान ने कहा है कि भारतीय मीडिया में जहाज के बारे में जो दावा किया जा रहा है उसमें कोई सच्चाई नहीं है। जहाज में मिसाइल से जुड़े सामान होने की बात को भी पाकिस्तान की ओर से सिरे से खारिज कर दिया गया। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय की ओर से शनिवार को कहा गया कि भारत द्वारा पाकिस्तान भेजे जा रहे जो वाणिज्यिक उपकरण है, यानी कि मशीनरी है, व्यापार के लिए मशीनरी है, ये जब्ती किया गया है। और इनसे सवाल पूछा गया इनकी प्रवक्ता से कि अच्छा जी बताइए, भारत ने सुना है आपके किसी जहाज को पकड़ लिया है और उस जहाज में कुछ न्यूक्लियर मटेरियल थे, तो इस बयान पर इन्होंने क्या कहा कि देखो ये जो रिपोर्ट है भारतीय मीडिया जो है ना गलत तरीके से पेश करती है और भारतीय मीडिया की आदत है गलत तरीके से दिखाना। दरअसल ये एकदम साधारण मामला है, लेकिन भारतीय मीडिया ने इसे बढ़ा चढ़ा दिया। मामला ये है कि कराची में एक व्यापारिक यूनिट है, इसको मशीन खरीदनी थी और इन्होंने एक व्यापारिक मशीन खरीदी है। साधारण सा मामला है। पाकिस्तान में ऑटोमोबाइल उद्योग को मशीनों की जरूरत होती है और ये जो कंपनी है जिसने खरीदा है ये माल, वो ये काम करती है। तो ये जो उपकरण है सिर्फ व्यावसायिक प्रयोग के लिए है और जो हमारा जहाज है सामान लेकर आ रहा था, इसकी खरीद लेन देन सभी तरह के दस्तावेज हैं। हमने बहुत ही पारदर्शी होकर बैंकिंग चैनलों के माध्यम से पेमेंट वगैरह सब कुछ किया है। पाक के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने भारत की कार्रवाई को नाजायज बताया और कहा कि देखो ये जो चीजें कर रहा है भारत, ये गलत कर रहा है।
हमारी जो संस्थाएं हैं अब इस अनुचित जब्ती के खिलाफ मामले को आगे बढ़ा रही हैं। पाकिस्तान वाणिज्यिक वस्तुओं की जब्ती में भारत की मनमानी की निंदा करता है। उन्होंने कहा कि आखिरकार भारत को ये पुलिसिंग वाली भूमिका किसने दे दी है? ये तो भारत का मनमानापन है और ये मनमानी के खतरों को भी दिखा रहा है जिस तरीके से पुलिसिंग किया जा रहा है। माने कि चौकीदार भारत क्यों बन रहा है? हमारा व्यापार तो मुक्त व्यापार है, पानी से जहाज से आ रहा था, इसमें भारत को रोकने के लिए क्या जरूरत बनती है? उन्होंने कहा कि इस तरह का जो काम है ना, ये अंतर्राष्ट्रीय कानून का उल्लंघन है और मनमाना कदम है जो भारत कर रहा है, वो भारत की मनमानी प्रवृत्ति को दिखा रहा है। खैर, अब ये तो पता ही था पाकिस्तान की तरफ से कुछ ऐसा ही रिएक्शन आने वाला था और ये रिएक्शन आया है। फिलहाल के लिए अब आगे कौन सी चीज़ें होती है, क्या कार्रवाई करता है पाकिस्तान, जैसा कि उसने कहा कि हमारी निजी एजेंसियां इस मामले में आगे बढ़ रही हैं, तो आने वाले दिनों में कई सारी और भी खबरें निकल कर आएंगी इस मामले को लेकर, पर फिलहाल के लिए ये पूरी मीडिया में छाया हुआ है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं एक खबर ने हड़कंप मचा दिया है और ये खबर चाइना के लिए सबसे बड़ी टेंशन दे रहा है। स्क्रीन पर एक ग्राफ देखिए, ये ग्राफ चाइना के दो बड़े मार्केट का है और ये ग्राफ बताता है कि चाइना ने सालों से किस तरीके से अपने आप को बनाया। 2011 में चाइना दुनिया को इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स जो सप्लाई करता था वो 400-500 बिलियन से काफ़ी नीचे था, 250 के आसपास होगा। 2015 में ये और ज़्यादा आगे बढ़ गया और करीब 600 प्लस बिलियन डॉलर हो गया। उसके बाद 2019 में ये 700 के करीब पहुंचने लगा और इसके बाद ये बढ़ता चला गया और हाल फिलहाल तक इसका मार्केट 900 बिलियन डॉलर तक का रहा। चाइना ने ये सब कुछ कैसे किया? चाइना ने ये सब कुछ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को आगे बढ़ाते हुए ही किया है। पर अभी के लिए ना सीन एकदम से बदलता हुआ नजर आ रहा है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, भारत इलेक्ट्रॉनिक एक्सपोर्ट का पावर हाउस कहा जा रहा है और चाइना के डोमिनेंस को ये चैलेंज कर रहा है। अब ये बात ना साधारण भाषा में समझिए कि 900 बिलियन डॉलर का जो ये खजाना है, इस पे भारत का कब्जा शुरू हो गया है। लेकिन भारत के सामने एक और बहुत बड़ी दिक्कत है और उस दिक्कत को दूर करना बेहद जरूरी है। पर भारत ने कैसे कब्जा करना शुरू किया है पहले वो जान लें। चाइना की फैक्ट्री एक्टिविटी सिकुड़ी है, ये चीज देखने को मिल रही है। इसी बीच बात करें भारत के इलेक्ट्रॉनिक्स एक्सपोर्ट की, तो स्क्रीन पर आप एक आर्टिकल देखिए, ब्लूमबर्ग का ये ग्राफ है। 2010 की तुलना में 2022 में कितना ज़्यादा बदल गया है। भारत ने अमेरिका को, UK को, जर्मनी को एक बड़ी संख्या में बेचना शुरू कर दिया है। और ये संख्या कितनी है आपको बता दें, भारत कभी 2021 में अमेरिका को मात्र 2.51% इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ें बेचा करता था और आज कितना बेच रहा है, 7.65%। ब्रिटेन को करीब 4.79% बेचा करता था, आज कितना बेच रहा है, 10%। ये बढ़े हुए आंकड़े हैं। वहीं सिर्फ UK US ही नहीं, स्क्रीन पर आप ग्राफ देखिए, 2021 में ऑस्ट्रेलिया को जितना बेचा करता था उसका डबल से ज़्यादा हो गया है नवंबर 2023 में। कनाडा की भी कुछ इसी तरीके से है। न्यूजीलैंड में थोड़ी बहुत बढ़ोतरी हुई है, लेकिन UK US का ग्राफ बताता है कि भारत ने इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम बहुत ज़्यादा बेचे हैं। वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग ये कहते हैं कि नहीं जी, चाइना प्लस वन में भारत ही सिर्फ थोड़ी है, वियतनाम भी है। तो ब्लूमबर्ग की ये रिपोर्ट ये कह रही है कि चाइना प्लस वन में जो दुनिया भर के देश चाह रहे हैं कि नहीं एक और देश होना जहां हमारा उद्योग होना चाहिए ताकि सप्लाई चेन प्रभावित ना हो, तो उसमें वियतनाम नहीं भारत को लेकर ये ग्राफ ये बता रहा है कि बहुत ज्यादा तेजी आई है, बड़ी संख्या में दुनिया भर के देशों ने भारत को चुना है। खैर, यहाँ पर भारत के लिए अच्छा मौका है 900 बिलियन डॉलर के मार्केट पर आगे बढ़ने का, और आगे बढ़ भी रहा है भारत। पर आपको बता दें, यहाँ भारत को सबसे पहले अपनी घरेलू चीज को ठीक करनी होगी। जो घरेलू इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम भारत को खरीदना ना पड़े, भारत अपने देश में इसे बनवाए। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।